Sir question number, question number 3 का बी पार्ट, इसको करने के लिए आपको डिफरेंट डिफरेंट ओवरहेड रेट कैसे निकाले जाते हैं इसका आइडिया होना चाहिए। लास्ट क्लास सबसे याद करो ओवरहेड की, उसके अंदर मैंने करवाया है। अगर जिन बच्चों ने नहीं देखा तो आपका 15 से 20 मिनट, 15 से 20 मिनट का वीडियो है, जिसके अंदर पहले मैंने बहुत सारे फॉर्मूले लिखे थे, टाइप बना बना के लिखे थे, तो उस फॉर्मूले को एक बार देखना है, वो फॉर्मूला आपको याद आ जाएगा, ठीक है ना। इसके अंदर वही यूज करना है। क्वेश्चन में क्या कहता है? क्वेश्चन में कहता है number of working week 40 hours. Question में कहता है नंबर ऑफ वर्किंग वीक, तो यानी sorry normal working week hours, तो वीक के अंदर वीकली जो है, वीकली जो है कितने, 40 घंटे काम होंगे भाई। और मेरे पास नंबर ऑफ मशीन जो है, ने-, मेरे पास नंबर ऑफ मशीन जो है वो 15 है। कहता है 4 घंटे तो हमारे लॉस हो जाएंगे वीकली, तो इसका मतलब अगर आपके वीकली 4 घंटे लॉस हो रहे हैं सर, तो इसका मतलब आप काम कितने घंटे कर रहे हो, 36 घंटे काम कर रहे हो। इसका मतलब काम कितने घंटे कर रहे हो, 36 घंटे। नंबर ऑफ मशीन कितने, 15 है। आगे कहता है क्वेश्चन में एस्टिमेटेड एनुअल ओवरहेड, इस मशीनरी के चलाने में खर्चा आया हमारा, एक्सपेंस आया एनुअल, सर एनुअल खर्चा आ गया आपका 1,55,520, और ये डिटेल है वीकली। कहता है अब labour rate, wage rate, wage rate 3 है, estimated wage rate, wage rate है 3। सर जब आपने मुझे एस्टिमेटेड एक्चुअल ओवरहेड दे दिया है, सारे खर्चे दे दिए, तो वेज तो उसी में इंक्लूड हो गया होगा, है ना। तो वेज रेट कितना है हमारा, 3। वेज रेट 3 के बाद आगे देखते हैं क्या कहता है, number of work, work year, कहता है कि वीक जो हमारे साल में लेंगे ना, वर्क ईयर में, वो लेने हैं आपने 48। वैसे तो देखो 52 का होता है, लेकिन यहाँ कह, कहा गया कि आपको कितना लेना है, 48। आगे कहता है actual result in 4 week, 4 week के हिसाब से रिजल्ट आगे बताता है। ओवरहेड इनकट 15,000, वेजेस इनकट 7,000 एक्चुअल के हिसाब से, और ऊपर जो दे रखा है वो ऑब्जर्वेशन के हिसाब से दे रखा है, नीचे वाला पी एंड एल के हिसाब से, ऊपर वाला कॉस्टिंग के हिसाब से। Calculate the overhead rate per machine hour, कहता है ओवरहेड रेट निकालो, तो ओवरहेड का खर्चा भी पता है मशीन आवर के हिसाब से। तो सर उसमें फॉर्मूले में बताया था, देखो कितना आसान क्वेश्चन दिया, हमें पहले जानना है मशीन आवर।
मशीन आवर या टोटल आवर कह लो, तो कितने काम होगा, 36 घंटे काम, 15 मशीनरी है तो 15 मशीनरी 36 घंटे काम और इनटू में 48, तो इसका मतलब आपका टोटल काम जो मशीनरी करेगा ना, इंटू में 15 इंटू में 48, ये करेगा 25,920 घंटे काम, और उसके लिए खर्चा होगा इतने रुपए का ओवरहेड। तो ओवरहेड रेट निकालो, तो कैसे निकालोगे, सिंपल सी बात है, overhead rate, overhead rate sir खर्चा हो गया एक लाख पचपन हजार one fifty five five twenty divided by total working आपका अगर होता है five twenty five nine twenty, तो रेट निकाल लेते हैं one triple five two zero divided by twenty five nine two zero, तो जी छह रुपए एक घंटे का खर्चा आ रहा है। कितने रुपए का एक्सपेंस आ रहा है सर, छह रुपए एक घंटे का खर्चा आ रहा है ओवरहेड का। किसका खर्चा है ये, ओवरहेड, मशीनरी के पॉइंट ऑफ व्यू से। पहला क्वेश्चन का आंसर डन। देखो कितना आसान क्वेश्चन था, समझने वाली बात है, बोल सकते हो सर समझने में नहीं आ रहा था क्या बोले, तो बाकी इसका आंसर डन हो गया और ये हम कर चुके हैं पहले, कोई दिक्कत नहीं। चलिए अगला पॉइंट है सर, कहता है कि कैलकुलेट अमाउंट अंडर और over absorption both wages and overhead. बताइए अंडर और ओवर, तो अब देखिए कॉस्ट और एक P and L, P and L में एक्चुअल होता है और कॉस्ट में कुछ एस्टिमेटेड पे और प्रोडक्ट बेसिस पे होता है, ठीक है, ये हमने थोड़ा बहुत देखा है। अब देखो पी एंड एल में मैं बोलूँ ना कि सौ रुपए का खर्चा है और वेजेस पी एंड एल में मैंने सौ डाला है और यहाँ पे नब्बे डाला है, तो आप बोलोगे अंडर ऑब्जॉर्प्शन है, यानी कॉस्टिंग में जितना हमारा एक्चुअल था और उस एक्चुअल से अगर कम खर्चा करेंगे तो अंदर हुआ ना, और एक्चुअल से अगर ज्यादा कर दिया तो ओवर ऑब्जॉर्प्शन हो जाएगा। तो हमें बोला गया वेजेस के पॉइंट ऑफ व्यू से बताओ, तो हम वेजेस का एक्चुअल निकाल लेंगे और वेजेस का एस्टिमेटेड निकाल लेंगे, दोनों में डिफरेंट करके बता सकते हैं कि हमारा क्या रहेगा। अब मुझे बताना, सपोज करो मैं आपसे पूछ रहा हूं ओवरहेड बताओ, ओवरहेड यहां पे 500 था और यहां पे 600 है, यहां पे 300 है, तो आप बताओ ये ओवरहेड में ओवर ऑब्जॉर्प्शन है या अंडर ऑब्जॉर्प्शन है, बताइए। हमेशा इसके हिसाब से कंपैरिजन सोचते हैं, अंडर ऑब्जॉर्प्शन है ओवर ऑब्जॉर्प्शन है तो कितना, जवाब दीजिए कमेंट में, कमेंट में जवाब दीजिए, अंडर ऑब्जॉर्प्शन है या ओवर है, फटाफट जवाब दीजिए, अंडर है या फिर ओवर है।
जवाब आ गया सर ओवर, बिल्कुल सही जवाब। लगभग लगभग सभी बच्चों ने मुझे करेक्ट जवाब दे दिया है और करेक्ट जवाब क्या दिया है सर, ये तो है ओवर, और आपका जवाब इसी तरीके से बिल्कुल ठीक है। क्वेश्चन नंबर थ्री है या फोर है? ये क्वेश्चन थ्री है, ठीक है। तो आप सभी का जवाब है दो सौ रुपए से, कुछ बच्चे तीन सौ कह रहे हैं, कुछ दो सौ कह रहे हैं, अब अच्छा एक ही है वो, तो दो सौ रुपए से ओवर ऑब्जर्वेशन है। तो इसी का हमें क्या करना था, रेट निकालना था, बस इसी का हमें रेट निकालना था। चलिए अब किस किस का रेट पूछा है क्वेश्चन में? सर क्वेश्चन में रेट पूछा है हमारा कि आप बताइए वेजेस के हिसाब से भी और ओवरहेड के हिसाब से भी, तो आप किसका पहले करना पसंद करेंगे? पहले हम कर लेते हैं ओवरहेड का, पहले जो है हम कर लेते हैं ओवरहेड का, ठीक है ना। तो चलिए अब ऐसे समझेंगे तो जल्दी समझ में आ जाएगा। <coughs> कहता है ओवरहेड का एक्चुअल खर्चा पंद्रह हजार है, ओवरहेड। अब यहां लिख लेते हैं एक्चुअल, एक्चुअल जो है वो है पंद्रह हजार, और यहां पे क्या लिखेंगे हम, जो एस्टिमेटेड है, और हमें तो एस्टिमेटेड के हिसाब से सोचना है कि क्या हुआ। तो एस्टिमेटेड अगर हम देखें तो जी ओवरहेड का यहां तो पंद्रह हजार था, एस्टिमेटेड में अगर हम निकालेंगे तो कहता है कि मशीनरी जो चलेगा वो बाईस सौ घंटे चलेंगे, ना ना इसको थोड़ा और ऊपर लिख लेते हैं। क्वेश्चन में आगे क्या देता है, ओवरहेड का एक्सपेंस है, वेजेस का कोई लेना देना नहीं है, मशीनरी, मशीनरी कहता है जो चलेंगे ना वो बाईस सौ घंटे चलने वाले हैं, कब, आपके यहां पे, और वेजेस रेट जो है पर आवर, वो तो वेजेस के काम आ जाएगा। अब एक्सपेंस की बात करते हैं, एक्सपेंस हमारे पास कितने मशीनरी है, अगर हम एक्सपेंस की साइड देखें तो हमारा जो खर्चा जो होना चाहिए एक्सपेंस की साइड देखा जाए तो हमारा रेट आया था ना यहाँ पे, ओवरहेड का रेट कितना था, छह रुपए, ओवरहेड का रेट कितना है, छह रुपए। तो बोलता है भाई छह रुपए का तो रेट है, समझना ओवरहेड का रेट क्या था, छह रुपए, और बोलता है जो हम एस्टिमेटेड में काम कर रहे थे ना वो था छह रुपए, और अब हमारा जो होगा वो कितने घंटे लेके चलो आप, बाईस सौ, कितने घंटे लेके चलो, बाईस सौ। तो अब निकाल लेते हैं हम, कैलकुलेटर कहाँ गया, मैं अभी एक बार और समझाऊंगा, चिंता बिल्कुल भी मत करना। बाईस सौ इंटू छः, तेरह दो सौ, तेरह दो सौ। फिर से देखिए, कहता है जी एक्चुअल में ओवरहेड का खर्चा पंद्रह हजार था, जिसके के बाईस सौ घंटे के हिसाब से था। तो सर बाईस सौ घंटे का कंपैरिजन तो सेम आवर होना चाहिए, ऐसा तो नहीं कर सकते कि आवरली चेंज हो जाए, आवर सेम रहेगा। लेकिन ओवरहेड का खर्चा अगर छह रुपए के रेट से था और बाईस सौ घंटा होगा तो हमारा जो खर्चा हुआ होगा कॉस्ट शीट में वो बुक किया होगा तेरह दो सौ एस्टिमेटेड कॉस्ट शीट में होता है, एक्चुअल पी एंड एल में जाता है। तो आप मुझे बताइए कि हमारा ओ ये अंडर रिकवर है ओवर रिकवर्ड है, जवाब दीजिए मुझे, अंडर रिकवर्ड है ओवर रिकवर है, अंडर या ओवर है बताइए, अंडर है ओवर है? बिल्कुल सही जवाब आ गया, अंडर है। यह है under recover. Sir under recover के कैसे हुआ? अरे पंद्रह हजार आप सोच के बैठे थे एक्चुअल खर्चा हो जा और तेरह दो सौ हुआ, तो आपके कॉस्ट शीट में तो कम ही हुआ ना। कितने का कम हुआ? अट्ठारह सौ रुपए का। कितने का कम हो गया ये? अट्ठारह सौ रुपए का। ठीक है, ये तो था ओवरहेड। ऐसे बोला चलो वेजेस का भी बता दो आप, बोला वेजेस का बता दो। वेजेस में बोलता है एक्चुअल भाई सात हजार का खर्चा हुआ। मैंने बोला अच्छा। इसके बाद कहता है एस्टिमेटेड में आपका जो वेजेस का रेट है वो तीन रुपए पर आवर है। वेजेस का रेट एस्टिमेटेड में यहां पे ले लेते हैं, तीन रुपए एक घंटे का होगा, रेट दे दिया। अब हमें आवर पता करना है। अगर हम आवर की बात करते हैं तो आवर कितने थे इसमें, और ऊपर कहता है कि एक्चुअल रिजल्ट इन फोर वीक के हिसाब से लेना है। आवर देखो तो आवर था हमारा, पहले हम आवर निकाल लेते हैं, नीचे आवर नहीं पाना, वर्किंग नोट कर रहा हूं इसके लिए, यहां पे आवर के लिए वर्किंग नोट, आवर के लिए, आवर के लिए वर्किंग नोट है कितने, फोर्टी घंटे थे हमारे, चालीस घंटे, और वो चलेगा हमारा पंद्रह मशीनरी, चालीस घंटे और पंद्रह मशीनरी, फोर वीक का ही बताना है तो। और एक यूनिट का रेट वेजेस देंगे तीन, ये तो हो गया टोटल आवर, और कितना देंगे हम तीन, और हमें निकालना है फोर वीक को लेके, इनटू में फोर। ये है हमारा वीक, ये हमारा रेट और ये घंटे काम होंगे। तो इसके हिसाब से देखा जाए फोर्टी इंटू में फिफ्टीन इंटू में थ्री इंटू में फोर, बहत्तर सौ। ये क्या आ गया बहत्तर सौ। तो यानी आपका जो था वो बहत्तर सौ का खर्चा हुआ, एक्चुअल में सत्तर, तो ये हो गया हमारा क्या ओवर, ओवर रिकवर, रिकवर कितने दो सौ रुपए। तो मैं दोबारा इसको एक्सप्लेन करता हूं, पहले अंडर ओवर तो समझ में आ गया।
क्वेश्चन पेपर अगर आपके हाथ में होगा तो आप समझ जाएँगे। क्वेश्चन पेपर में ओवरहेड में बोलता है जी एक्चुअल खर्चा इतना हुआ और मशीन आवर प्रोड्यूस, मशीन सिर्फ 2200 घंटे काम करेगा, तो जी एक्चुअल खर्चा जो भी हुआ, एक्चुअल खर्चा हमारा हुआ, मशीनरी की बात करते हैं, इतना 2200 घंटे काम करेगी और एक घंटे मशीन चलेगी तो उस पर खर्चा आएगा ओवरहेड पे छह रुपये, तो इतना इन दोनों को कंपेयर करके कर दिया। वेजेस में देखते बोलता है एक्चुअल खर्चा ये हुआ और हम वेजेस देंगे रेट आवरली, आवर रेट होता है तो प्रोडक्शन आवर पे वेजेस नहीं मिलता। आप मुझे बताइए, आप काम करने जाते हैं तो आपको जो तनख्वाह मिलता है क्या वो आवरली बेसिस पे अगर बोल देता है, डिसाइडेड है, तो जितने घंटे आप ऑफिस के अंदर हो उसके ऊपर वेजेस मिलेगा, ना कि जितने घंटे आप काम कर रहे हो उसके ऊपर वेजेस मिलेगा। तो जवाब है जितने घंटे आप ऑफिस में ड्यूटी स्पेंड कर रहे हो तो उतने घंटे का, क्योंकि कुछ घंटे तो वर्कर काम भी नहीं करते। तो ये जो 2200 घंटे दे रखे थे ना, ये 2200 घंटे वो थे जिस टाइम प्रोडक्शन हुआ, तो इसे हटा दो, ये तो नहीं आएगा। एक्चुअल जो काम हुआ वो 40 घंटे हुआ एक महीने। अब इसमें टाइम लॉस हुआ तो क्या वेजेस नहीं देंगे? क्या टाइम लॉस हुआ? देंगे। इसके बाद 15 मशीनरी है, 15 मशीनरी पे जाएगा। इसके बाद तीन रुपए का रेट है और चार हफ्ते काम चला है, तो चार से मल्टीप्लाई करके अगर देखा जाए ना तो एक्चुअल में चार यहां मल्टीप्लाई कर देता हूं, तो ये आ गया हमारा टोटल आवर, जितना काम हुआ इधर से हटा देते हैं, टोटल आवर और तीन रुपए के हिसाब से बहत्तर सौ, ठीक है। तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री का बी पार्ट भी हो जाता है। और थ्री के और में भी क्वेश्चन आया हुआ है, सेम क्वेश्चन लगभग है लेकिन थोड़ा डिफरेंट है, तो इसको थोड़ा सा इसके अंदर भी under over absorption overhead to be treated in the cost account पूछा गया है, तो इसका भी टाइम मिलेगा तो हम कर लेंगे। वैसे अभी क्लास खत्म नहीं हुई है, हम अभी और आगे करने वाले हैं, तो फटाफट इसको भी नोट कर लीजिएगा, आपने तो कर ही रखा होगा या तो।